तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ट्रेडिंग। ओके, तो सबसे पहले हम मार्केट को एनालाइज करेंगे। वेट करते हैं यहाँ पे। अब देख सकते हो लेफ्ट में अप ट्रेंड है तो राइट में डाउन ट्रेंड या डाउन मोमेंटम आ सकता है। और अगर आपको मेरी one on one coaching class join करनी है तो प्राइस और डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में। वेट करते हैं ये कैंडल कैसे क्लोज होती है उसके बाद ही हम ट्रेड लेंगे। देखो कहीं पे भी ब्लाइंडली आपको ट्रेड नहीं लेनी, सबसे पहले मार्केट को एनालाइज करो, अच्छे से देखो मार्केट में क्या हो रहा है, उसके बाद ही आपको ट्रेड लेनी है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो थ्री कैंडल का मोमेंटम है। ओके, तो वेट करते हैं, मैं वेट करूँगा ये कैंडल के क्लोज होने का। अगर यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बायर्स आती है तो मैं वापस बायर्स के साथ ही जाऊँगा। वेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो ट्रेड मार दी हायर ऑप्शन के लिए, क्योंकि एक देखो एक चीज़ यहाँ पे देखने जैसी है कि यहाँ पे एक राउंड नंबर लेवल है, राउंड नंबर लेवल है, प्लस ये रेड कैंडल क्लोज हुआ रिजेक्शन के साथ लेवल पे, उसके बाद स्पिनिंग टॉप टाइप कैंडल आई। अब ये स्पिनिंग टॉप टाइप जो कैंडल आई उस पर भी क्या है, नीचे से रिजेक्शन है। ये हमें क्या बताता है कि बायर्स यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है, तो एक कैंडल के लिए एटलीस्ट नेक्स्ट कैंडल पे ज़रूर बायर्स ही आएंगे। और अगर आप ओवरऑल ट्रेंड को देखोगे तो अभी भी ओवरऑल ट्रेंड कौन सा है, अप ट्रेंड। और नेक्स्ट जो पॉसिबल मुझे लेवल दिखता है वो ये राउंड नंबर लेवल है मेरे हिसाब से। तो ये गैप फिल करने के लिए मार्केट एटलीस्ट एक बायर्स की कैंडल ज़रूर बनाएगा, वो वीक भी हो सकती है लेकिन ये कैंडल जो है ये बायर्स की होगी। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे दोनों ट्रेड विन कर ली। अब मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। देखो मैं यहाँ पे क्यों बायर्स के साथ गया, बहुत ही सिंपल रीज़न। सबसे पहली चीज़ तो trend is your friend. Trend कौन सा है, अप ट्रेंड है। नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे देखने जैसी है कि एक राउंड नंबर लेवल है, ये कैंडल ने रिजेक्शन दिया लेकिन गैप था, इसके लिए वापस सेलर्स आए। अब ये जो रेड कैंडल है ये भी रिजेक्शन के साथ कहाँ पे क्लोज हुई, राउंड नंबर लेवल पे। अब इसके क्लोज होने के बाद आप देखो green spinning top type candle आई। अब ये जो green spinning top type candle है वो भी विथ लोअर रिजेक्शन कहाँ पे क्लोज हुई, राउंड नंबर लेवल। ये स्पिनिंग टॉप कैंडल ये कोई वीक स्पिनिंग टॉप नहीं है, ये मीडियम कैंडल है। तो ये हमको बताता है कि नेक्स्ट कैंडल पे चांसेस है कि वापस बायर्स ही आएंगे, क्योंकि जो नेक्स्ट लेवल है वो कहाँ पे है, वो यहाँ पे। तो अभी भी क्या है, छोटा सा गैप है, प्लस ये राउंड नंबर लेवल से स्ट्रॉन्ग बायर्स आए तो ये गैप ज़रूर फिल होगा और यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल पे बायर्स ही आएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो ट्रेड ले ली हायर ऑप्शन के लिए। अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो डिटेल स्क्रीन पे है और कॉन्टैक्ट डिटेल्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Thank you, God bless you all and have a successful trading.